Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके साथ matka mutton biryani की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसे matka biryani इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसे मिट्टी के हांडी में बनाई जाती है। फ्रेंड्स, मिट्टी के हांडी में बनने की वजह से इस biryani में बहुत ही सौंधी सौंधी सी खुशबू आती है और बहुत ही सॉफ्ट और हल्की biryani बनकर ये तैयार होती है। matka biryani बनाने के लिए आपको एक मटके की ज़रूरत पड़ेगी, या जिसे आप मिट्टी की हांडी भी कह सकते हैं। इसे हम गैस के ऊपर बनाएंगे, आराम से ये गैस पे चढ़ जाती है। तो मिट्टी के हांडी में मैंने दो बड़े चम्मच तेल को रख करके इसे गरम कर लिया है और अब कुछ खड़े गरम मसाले डालने हैं। छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग, दालचीनी, साथ में काली मिर्च और साबुत ज़ीरा भी डाल लिया है। और अब इसमें एक मीडियम साइज़ की प्याज को स्लाइस करके रखी है और एक तेज पत्ता भी डाल लिया है। और अब इसे दो से तीन मिनट तक फ्राई करना है। प्याज को बस लाइट पिंक होने तक फ्राई करना है, इसे डार्क ब्राउन होने तक फ्राई नहीं करना है। और अब इस टाइम पे हमें इसमें mutton ऐड करना है। तो mutton मैंने साढ़े सात सौ ग्राम लिया है और इसे दो से तीन मिनट तक मीडियम टू हाई फ्लेम पे भूनना है। फ्रेंड्स, आप इस बात की टेंशन बिल्कुल भी ना लें कि इस मिट्टी की हांडी को जब हम चूल्हे पे डालेंगे या इसमें हम खाना बनाएंगे तो ये टूट जाएगा या फटेगा या फिर इसमें कोई क्रैक आएगी, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। बहुत ही इत्मीनान से आप इसमें खाना बना सकते हैं। और अब इसमें हमें two tablespoon ginger garlic paste डालना है और फिर इसे मिक्स कर लेना है। और अब इस टाइम पे इसमें कुछ पाउडर मसाले ऐड करने हैं। तो वन टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, वन टेबल स्पून देगी लाल मिर्च पाउडर, वन टेबल स्पून हल्दी पाउडर, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर, हाफ टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर, साथ में नमक भी लिया है। नमक आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डालिए। और अब इन सब चीज़ों को mutton के साथ अच्छे से मिक्स करना है। गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखनी है। इस टाइम पे भी आप गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे और आराम से इसे भूनेंगे। मसालों को mutton के साथ अच्छे से दो से तीन मिनट भून लेने के बाद अब इसमें मैंने दही ऐड की है। तो दही मैंने हाफ कप ली है और हाफ कप दही को इसमें डाल लेने के बाद फिर से इसे अच्छे से मिक्स करना है। mutton के अंदर आप जैसे दही ऐड करेंगे और इसे मिक्स करेंगे तो आप देखेंगे धीरे धीरे mutton में से पानी रिलीज़ होने लगेगा। और अब इस टाइम पे हमें ब्राउन की हुई प्याज ऐड करनी है। तो मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज को पहले ही फ्राई कर ली थी और इसे एक साइड रख लिया था। तो इसी प्याज को हमें इसमें डाल लेना है।
जब मैंने मटन को हांडी में डाला था और अभी तक में तकरीबन 10 मिनट हो गए होंगे और इतने देर तक में मटन को कंटिन्यू भूनना है ताकि इसमें का जो पानी है वो जल जाए और इसकी स्मेल भी ख़त्म हो जाए। आप देख रहे होंगे इसमें जो पानी था वो ख़त्म होने लगा है और इसमें हल्का हल्का तेल ऊपर आने लगा है। तो बस इसे हमें इतना ही भूनना है और अब इसमें हमें पानी ऐड करना है और फिर इसे कुक होने देना है। और अब इस टाइम पे हाफ कप पानी ऐड कर लेना है। पानी डाल लेने के बाद गैस की फ्लेम बिल्कुल लो कर देनी है और इसे 10 से 15 मिनट तक ढक करके कुक होने देना है। इसे बीच में बिल्कुल भी नहीं खोलना है। ये इसी लो फ्लेम पे अच्छे से कुक हो जाएगा। मटन को पकते हुए तकरीबन 10 मिनट हो चुके हैं तो एक बार इसे खोल करके हम चेक कर लेंगे कि पानी है या नहीं, ये नीचे से चिपका तो नहीं है। तो ये ठीक है मटन। अब इसे हमें ढक लेना है और फिर 5 से 7 मिनट तक और कुक होने देना है। तो फ्रेंड्स, अब हम फिर से चेक कर लेंगे। मटन को कुक होते हुए तकरीबन 15 से 20 मिनट हो चुके हैं और ये देखिए कितना अच्छा मटन गल गया है और बहुत ही सॉफ्ट और इसकी खुशबू है, मत पूछिए। और अब मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ। मटन इतना अच्छा ज़बरदस्त गल गया है फ्रेंड्स कि मैं आपको बता नहीं सकती। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही बेहतरीन सी इसमें खुशबू आ रही है। तो biryani के लिए ये मटन तैयार हो चुका है। अब इसमें हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया, पुदीना और स्लाइड कट की हुई हरी मिर्च डाल लेंगे। इन सब चीज़ों को हम मटन में एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मटन हमारा ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है biryani बनाने के लिए। तो बस अब हमें चावल रेडी करना है जिसे हम biryani बनाएंगे। चावल को बॉयल करने के लिए एक अलग से बर्तन लिया है मैंने और उसमें पानी गर्म कर लेना है और उसमें डाल लेना है कुछ खड़े गरम मसाले, जावित्री, लौंग, दालचीनी का टुकड़ा, छोटे इलायची और स्टार, और पानी को अच्छे से उबलने देना है। फिर इसमें हमें चावल बॉयल करना है। साथ में इसमें नमक और तेज़पत्ता भी डाल लेना है। फ्रेंड्स, biryani बनाने के लिए जब आप रेडी हों तो 15 से 20 मिनट पहले चावल को अच्छे से धो के और सोक करने के लिए छोड़ दें, तभी इसकी biryani अच्छी बनेगी। तो पानी में अच्छे से बॉयल आ गया है तो अब इसमें हमें चावल डाल देना है। तो 750 ग्राम मैंने मटन लिया था तो इसमें हाफ के जी मैंने चावल लिए हैं। चावल को मैंने 15 मिनट पहले ही धो करके सोक करने के लिए रख दिया था और अब इसमें मैंने 1 टेबल स्पून विनेगर डाला है, जिससे चावल आपस में चिपकेगा नहीं और खिला खिला बनकर तैयार होगा। साथ में 1 टेबल स्पून क्योरा वाटर डाल लिया है, जिससे बेहतरीन सी खुशबू आएगी और इसे हमें 80% तक बॉयल होने देना है, ओवर कुक नहीं करना है। biryani बनाने के लिए मैंने basmati rice का यूज़ किया है और ये 70 टू 80% तक कुक हो चुका है। अब इसे स्ट्रेन करके हमें निकाल लेना है और अब इसकी हमें लेयरिंग करनी है।
तो हांडी में तो मटन पहले ही से था तो इसके ऊपर हमें चावल डाल लेना है। फिर इसमें घर का बना हुआ गरम मसाला पाउडर, बारीक कटा हरा धनिया, पुदीने के पत्ते और हरी मिर्च डाल लेनी है। ऊपर से फ्राई की हुई प्याज डाल लेनी है। और फिर इस पे से हम चावल की एक लेयर डालेंगे। चावल की एक लेयर डाल लेने के बाद अब इसके ऊपर फिर से हमें हरा धनिया, पुदीने के पत्ते, हरी मिर्च डाल लेनी है, साथ में क्योरा वाटर डाल लेना है और अब इसमें देसी घी डाल लेना है। biryani बनाने में आप देसी घी ज़रूर डालें, इससे biryani सॉफ्ट भी बनेगी और बहुत ही बेहतरीन सी खुशबू आएगी। साथ में फूड कलर भी डाल लेना है, तली हुई प्याज डाल लेनी है और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना बेहतरीन लग रहा है ये देखने में। तो अब हमें इसे दम पे रखना है। तो दम पे लगाने के लिए हांडी के ऊपर इस तरह से हमें आटे को लगा देना है और ऊपर से ढक्कन रख करके और ये हमारा दम पे डालने के लिए biryani रेडी है। गैस की फ्लेम बिल्कुल लो कर देनी है और पाँच से सात मिनट तक इसे लो फ्लेम पे दम पे रखना है। biryani को दम पे रखे हुए तकरीबन दस मिनट हो चुके हैं। तो एक बार अब इसे हम खोल कर देखेंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, क्या ज़बरदस्त धीमी धीमी सौंधी सौंधी सी इसमें खुशबू आ रही है, मैं आपको बता ही नहीं सकती। और आप देख सकते हैं चावल भी परफेक्ट खिला खिला बनकर तैयार हुआ है, ये बिल्कुल भी नहीं चिपका है। तो चलिए इसे हम गर्मा गर्म सर्व करते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, परफेक्ट matka mutton biryani बनकर तैयार हो चुका है। इसके मटन भी बहुत ही अच्छे से कुक हुए हैं और चावल भी बहुत ही सॉफ्ट और खिला खिला बनकर तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को एक बार इस मटके में ज़रूर ट्राई कीजिए। आप मटन के साथ नहीं बनाना चाहते तो चिकन से भी ये biryani बनाकर तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड्स, कैसे लगे आपको मेरी ये रेसिपी प्लीज़ हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। और अगर हमारे इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं हम आपसे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए।